साइलेक्रिक लाज मशकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चेनल में एक बार फिर से आज के इस वीडियो में बात करेंगे आउतार 2 के 10 दिनों के वल्ड वाइड बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में रनवीर सिंग की सरकस के 3 दिनों के अपडेटेट टोटल कलेक्शन के बारे में वही बात करने वाले हैं सुपरिष्टा राजे दियुगन की ब्लोकबश्टर फिल्म द्रश्यम 2 के भी अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में साथ इसाथ बात करेंगे इस अपते रेली छुई रवितेजा की धमाका और विसाल की लाठी फिल्म के भी टोटल बोक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में और जानेंगे इन सबी फिल्मों ने दुनिया भर से कितने करोड की कमई कर ली तो चलिए दोस्तों सुरुआत करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो साथ ही साथ कमेंड करके बताईएगा कि इन सबी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है सबसे पहले अगर बात करें विसाल की फिल्म लाठी के बारे में जिस फिल्म को box office पर रिलीज हुए आज हो चुके है चार दिन लेकिन फिल्म ने चार दिनों में box office से जो कमई की है वो एक तरह से decent है यानि कि फिल्म के collection ना तो बहुत ज़ादा है ना ही बहुत कम बात की जाए इस फिल्म के device collection के बारे में तो लाठी फिल्म ने पहले दिन इंडिया से collection 2.50 लाख रुपे का किया था दूसरे दिन 2.80 लाख रुपे तीसरे दिन सिर्फ 2.45 लाख रुपे वही चोथे दिन 2.10 लाख रुपे यानि कि लाठी फिल्म का चार दिनों के अंदर इ पूटल ग्रोस कलेक्शन किया है 14 करोड 50 लाक रुपे बताना चाहूंगा दोस्तो फिल्म का बजट है 20 करोड का और फिल्म को दुनिया भर में 1350 स्क्रीन पर रिलिच किया था तो जितना फिल्म का बजट है उस हिसाब से देखे जाए तो लाठी फिल्म बॉक्स ओफिस पर ए दूसरा हपता चल रहा है लेकिन दूसरे हपते में ये फिल्म इंडियन बॉक्स ओफिस पर जिस तरह की धमाकेदार कमाई कर रही है उसे देखकर लगता है कि फिल्म का जो फाइनल इंडिया ग्रोस कलेक्शन है वो मिनिमम साड़ 400 या साड़े 400 करोड क्रोस अराम से कर अपने आठवे दिन इंडिया नेट कलेक्शन 12 करोड 85 लाख रुपे किया वोही नोवे दिन तो फिल्म का कलेक्शन पूरी तरह से दम भर गया और फिल्म ने अपने नोवे दिन इंडिया नेट कलेक्शन 21 करोड 25 लाख रुपे का किया वोही दोस्तों इस फिल्म ने अपन 10 दिनों के अंदर इंडिया से नेट कलेक्शन 252 करोड 70 लाक रुपे का हुआ है वही इंडिया ग्रोज कलेक्शन 303 करोड रुपे जिया दोस्तों आउतार 2 10 दिनों में ही इंडिया ग्रोज कलेक्शन सभी भासाओं से 300 करोड से भी जादा का कर चुकी है लिकिन बात करें से टोटल ग्रोस कलेक्शन 765 मिलियन डॉलर का किया है यानि कि इंडियन करंसी के हिसाब से 6109 करोड रुपे तो बतादे दोस्ता अउतार टू इंडिया में ब्लोकबस्टर हो चुकी है वही वर्ल्ड वाइड मार्केट में हिट होने के लिए फिल्म को एक बिलियन डॉलर की क इतनी सांदार कमई की है और अभी तो बहुत सारे होली डेज बाकी है यानि कि नए साल के छुट्टी और अभी 3-4 दिनों तक तो इसकूल और सरकारी काम बंदी है यानि कि फिल्म को आने वाले 3-4 दिनों में भी जो कलेक्शन मिलेंगे उसे देखकर साप लग रहा है कि यह पर धमाका फिल्म रवी तेजा के करियर के एक बड़ी ब्लोकबश्टर बनेगी क्योंकि दोस्तों अगर बात की जाए धमाका के अब तक के टूटल कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर धमाका फिल्म ने पहले ही दिन वर्डवाइड मार्केट से 10 करोड रुपे की सांदार कमई की थी वही दूसरे दिन फिल्म का वर्डवाइड कलेक्शन रहा 9 करोड रुपे यानि कि दो दिनों में ही फिल्म ने दुनिया भर से 19 करोड रुपे कमा लिये थे बात करेती इसरे दिन के कलेक्शन की तो दोस्तों यहाँ पर धमाका फिल्म तीसरे दिन भी worldwide market से कमा रही है है लगभग 8 करोड रूपे और इसी के साथ धमाका फिल्म का सुरुवाती तीन दिनों में worldwide gross collection हो रहा है 27 करोड का जियां दोस्तों तीन दिनों में फिल्म ने दुनिया भर से 27 करोड की सामधार कमई कर ली है और ये फिल्म आने वाले दीमनों में सायद 50 करोड रुपे से भी जादा का कलेक्शन करेगी और बॉक्स ओफिस पर एक बड़ी ब्लोकबस्टर हो जाएगी वही अब अगर बात करें इस अब ते रिलिज हुई रोहिस सेटी की फिल्म सरकस के बारे में तो दोस्तो सरकस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर ना तो ओपनिंग धंकी ली ना तो वीकेंड में फिल्म के कलेक्शन में कोई बड़ी ग्रोह थाई जबकि फिल्म में रनवीर सिंग, पूजा हेगडे, जेकलीन, जोनी लिवर, संजे मिस्रा और भी बहुत सारी बड़ी स्टार काश्ट ही पर बात की जाए कलेक्शन की तो दोस्तो 85 करोड के बजट में बनी सरकस फिल्म, जिसे दुनिया भर में 4000 स्क्रीन पर रिलिच किया था इस फिल्म ने पहले दिन तो बॉक्स ओफिस पर जो ओपनिंग ली, वो फिल्म के प्रोडूसर ने खुद नहीं बताई लेकिन बात करें कि अभी तक फिल्म का टोटल कलेक्शन कितना हुआ, तो दोस्तो यहाँ पर सरकस ने शुरुआती दो दिनों के अंदर इंडिया से ग्रोस कलेक्शन 14 करोड 93 लाक रुपे का किया है वही दोस्तो इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन, यानि कि रवीवार, ओल इंडिया नेट कलेक्शन किया लगभग 7 करोड 50 लाक रुपे, जो की उमीद से काफी कम रहा यानि कि दोस्तो इहाँ पर सुरुआती तीन दिनों के अंदर जो सरकस का, इंडिया ग्रोस कलेक्शन है वो रहा 24 करोड का, बात की जाए वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की तो वर्ल्ड वाइड मार्केट में भी फिल्म ने कोई खास कमई नहीं की और फिल्म का तीन दिनों के जो वर्ल्ड वाइड एश्टिमेट ग्रोस कलेक्शन है वो रहा लगभग 32 करोड का, जिया दोस्तो तीन दिनों में फिल्म ने दुनिया भर से सिर्प 32 करोड रुपे कमाई, जो की काफी मतलब की बहुत जादा कम कलेक्शन है, वही अब अगर बात करें 2022 की बोल्यूट की वन अब दा बिगेश्ट ब्लोकबेश्टर फिल्म द्रश्यम टू के बारे में, तो दोस्तो द्रश्यम टू को बोक्स ओफिस पर इस वक्त छटा हपता चल रहा है, मतलब कि आपको यकिन नहीं होगा कि इस साल बोल्यूट की फिल्म में छे दिन नी दम भर पाई, लेकिन य साफी दमदार हो रहे हैं, अगर भी बात की जाए द्रश्यम टू के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तो आभिसेक पाठक के डारेक्शन में बनी द्रश्यम टू, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे, सुपरिश्टार अजे देवगन, अक्षे खना, तबू, स् सितादता, बताना चाहेंगे दोस्तो, फिल्म का बजट था सिर्फ 50 करोड रुपे, और फिल्म को पहले हपते में दुनिया भर के अंदर लगभग 4,000 स्क्रीन पर रिलिच किया था, लेकिन छटे हपते में द्रश्यम टू के पास स्क्रीन्स बची है, सिर्फ 300 से 400, लेकिन इतनी कमी स्क्रीन पर भी ये फिल्म धमा के दार कमई कर चुकी है, जिया दोस्तो, आपको बता दे कि द्रश्यम टू ने सुरुवाती पाँच हपतों में इंडिया से नेट कलेक्शन 224 करोड 68 लाक रुपे का किया था, वही दोस्तो इस फिल्म ने अपने छटे सुक्रवा 90 लाक रुपे, वही ये फिल्म अपने छटे रविवार यानि कि आज 1 करोड 50 लाक रुपे कमा चुकी है, इसी के साथ दोस्तो द्रश्यम टू का अभी तक टोटल इंडिया नेट कलेक्शन 227 करोड 63 लाक रुपे का हुआ है, वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन 271 करोड द्रश्यम टूर 1 करोड यानिया भर से 357 करोड की सांदार कमै करके ब्लोक बस्टर हो चुकी है